सोलनक्षेत्री अस्पताल के स्मीव एक नीजी होटल में एक ब्यक्ती से चरस की खेप ब्राम्ट हुई है मिली जानकारी के अंसार काफिस मेज से SIU टीम को ये जानकारी मिल रही थी कि इस नीजी होटल को चलाने बाला ब्यक्ती नशे की तसकरी करता है तो SIU की टीम ने गुप सूचनक के अंसार अपना जाल बिछाया और होटल से नशे की खेप स्मीथ ब्यक्ती को रंगे हाथों पकड़ा फिलहाल पुलिस इससे ये पता लगाने का प्यास कर रही है कि आखर इतनी बड़ी खेप इस ब्यक्ती के पास कैसी पहुंची और ये आगे किसे इसको बेशने जा रहा था पकड़े गए ब्यक्ती से भारी मात्रा में चर्श प्राम्त की गई है आपको पता देंगी पकड़ा गया आरोपी अस्पिताल के स्मीथ ही होटल और धाबा भी चलाता है इसी होटल की आर्ण में ये सारा गोरक धंदा चल रहा था अतिरेक पुल पर रेट की और आरोपी व्यक्ती से करीबन 2 किलो 14 ग्राम चर्श प्रामत की है पुलिस ने आरोपी के खिलाफ एंड़ी पीएस एक्ट के तहत मामला दर्श कर लिया है और आगा में कारवाई अमल में लाई जा रही है इस केस से ये साबित हो गया है कि स्टोलन में निशे क काला कारोबार अपनी जड़ें लगातार गहरा ताजा रहा है हमने स्पैसल टेमें बना रखी हैं जो स्पैसल इस नशे नशेवरी पर ध्यान दे रही हैं और हम आए दिन जो हैं एक्साइज एक्ट के तहत मुकदमें दर्श कर रहे हैं और इसमें और भी अगामी सक्त कारवाई बनाई जाएगी